किचन में थोड़ी सी कुछ अपग्रेड कर दीजिए या कुछ पुरानी चीज़ों को रिवैम्प कर दीजिए तो उसकी लुक और बढ़ जाती है। Hello friends, welcome to your creative channel Gauri's creative skills. इस बार हम करने वाले हैं इस ग्लास लिड की decoupage और ये काफ़ी खूबसूरत होने वाला है। जैसा कि आप देख रहे हैं ये अभी थोड़ी सी रस्टिंग लग गई है, तो इसे हम करते हैं revamp. चलिए, तो यहाँ पर जैसो का मैंने बेस कोट ले लिया है और अच्छी तरह से इसे कवर कर लूँगी। कवर करने के बाद अगर ये एक कोट के बाद भी अंदर की इसकी जो बनावट है वो विजिबल होगी तो मैं इस पर सेकेंड लेयर डाल दूँगी और इसे ड्राई होने के लिए छोड़ दूँगी। ड्राई होने के बाद ये जो ग्लास है वो मैंने साफ़ करके ले लिया है अच्छी तरह से और इसके ऊपर मैं वाशी टेप से एक रेक्टेंगल शेप क्रिएट कर लूँगी। इससे क्या होगा कि बीच में हम जब डैप करेंगे तो वो इधर उधर लाइनिंग उसकी नहीं जाएगी और वो इक्वली अच्छी तरह से हमें विजिबल होगा। अगर आप क्राफ्टर हैं और चाहते हैं इस तरह की वाशी टेप ख़रीदना तो ये बेस्ट ऑप्शन है। और अगर आपको डिस्काउंट चाहिए तो आप मेरा coupon code ज़रूर यूज़ कीजिए Itsy Bitsy पे। सारी डिटेलिंग मैंने नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दी है। तो यहाँ पर देखिए मैंने ये चॉक पेंट यूज़ किया है और इसे ड्राई कर लिया है। फिर मैंने सेकंड कोट भी करके ड्राई कर लिया है। ये अच्छी तरह से हालांकि अभी ड्राई नहीं हुई है, लेकिन चलिए अब वाशी टेप रिमूव कर लेते हैं। इसके नीचे आप देखेंगे कि बिल्कुल भी गम नहीं रहती है, ये अच्छी तरह से रिमूव हो जाती है। इसलिए मुझे वाशी टेप यूज़ करना बहुत ही पसंद है मास्किंग टेप से ज़्यादा। और इसके बाद मैंने यहाँ पे वार्निश मैट फिनिश वाली यूज़ कर ली है। मैंने यहाँ पे चॉक पेन का यूज़ किया है ताकि जब हम चॉक से इस पर लिखें तो वो अच्छी तरह से विजिबल हो और बाद में मैं इसे वॉश भी कर सकती हूँ। बस हमें इतना ही ध्यान देना है कि हम इस पर स्क्रबिंग ना करें। तो अब चलते हैं अपने लिड को रेडी करने के लिए। तो यहाँ पर मैंने decoupage ग्लू लगा लिया है। आप यहाँ पे मॉड पॉज ग्लू का भी यूज़ कर सकते हैं और हल्के हाथों से इसे पेस्ट कर दिया है। बस इसकी फर्स्ट लेयर नैपकिन की हमें पेस्ट करनी है। फ्रेंड्स, अगर आपको डिटेल्ड वीडियो चाहिए तो मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा और साथ ही मेरे अदर वीडियोस भी देख लीजिएगा। मैंने ऊपर आई बटन में इंफॉर्मेशन डाल दी है और साथ में डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी लिंक डाल दी है, तो आप ज़रूर जा कर के इसे भी देखें। अब इसे थोड़ा सा स्ट्रॉन्ग करने के लिए मैंने यहाँ पर सेम decoupage ग्लू का यूज़ किया है। वन टू टू कोट हम लगा लेंगे, फिर हम वार्निश करेंगे। और इसके बाद मैंने यहाँ पे टिंटेड मेटालिक गोल्ड पेंट का यूज़ किया है, बस इसके जो एजेस हैं उस पर। तो देखिए फ्रेंड्स, ये कितना इन्हांस हो गया है। अगर आपको भी पसंद आया हो तो ज़रूर से लाइक करें और मुझे मोटिवेट करें। और अपनी उपस्थिति के लिए कमेंट तो करना ही चाहिए, तो ज़रूर कमेंट करें। और इसके बाद फिर मैंने यहाँ पर चौक से लिख दिया है जो कुछ भी हमें इसमें रखना हो। वैसे तो मैंने ये शुगर और टी की एक सेट बनाई है, तो मैंने दो जार्स कंप्लीट किए हैं, पर फ़िलहाल मैं इसे चॉकलेट रखने के लिए यूज़ करूँगी। ये छोटी सी मड पॉट भी मैंने दो साल पहले पेंट की थी और अभी ये नई सी है, बस इसे समय समय पर वार्निश करना होता है और ये अच्छी तरह से चल रही है। तो फ्रेंड्स, अगर आपको ये वीडियो पसंद आई हो तो लाइक करना मत भूलिएगा, साथ में सब्सक्राइब कर लीजिएगा अगर आपने अब तक नहीं किया हो, और अपकमिंग वीडियोस की नोटिफिकेशन मिलते रहने के लिए बेल आइकन प्रेस कर लीजिएगा। और फ्रेंड्स, मेरी अदर वीडियोस भी देखिए और डिस्क्रिप्शन बॉक्स में सारे डिटेल्स जो दिए हैं उनसे आपको बहुत हेल्प मिलेगी, तो उसे मिस मत कीजिएगा। तो मिलते हैं हम नेक्स्ट वीडियो में। Until then take care and good bye.